afterlife cycle करते हैं पकरवां निसमें नेच्ज़ ऩे इसमें पांच तरह के डीफेंट डिफर्स एहांवा ववर मम्हें पहली स्टेज है यूर डीनियु स्टेज स्टेज इस विफ्छ तो नेख्स टिलय घ्र उत स्प only ज्स इसके अंदर बे सिरियू स्पोर्स को हते हैं फॉर्थ स्टेज है पिक्नियल स्टेज इसमें पिक्निडियो स्पोर्स डिवैल्प होते हैं लास्ट स्टेज है फिफ्थ एशियल स्टेज इसके अंदर सीडियो स्पोर्स डिवैल्प होते हैं पहली तीन स्टेज जो है यह वीट प्लांट के अंदर कम्प्लीट करता है स्टार्ट होता है तो यह है लीफ का से च्रोप्चर होस्ट सेल यानि के लीफ के सेलSuper जैसे लीफ के सेल आप जैसे ही इंफैक्शिन आप्ट के लीफ के अंदर्स निपरh तरफ से आएगा तर जो स्टॉमेटा स्टॉमेटा की टिप होगी वा महतелен कर जाएगी श्व...... करने के बाद epidermis रप्चर हो जाएगी और ये spores बनके लीफ से बाहर निकल जाएगी यानि अब ये अब लीफ से बाहर निकल जाएगे और इस तरह ये बहुत सारे लीफ में से बन जाते हैं युरिडो spores फ़र्दर जाने से पहले मैं आपको टायागराम बता दू बिसेडिया स्टे़ की ये हमारे पास है ठीलियुटो spores जो काझर ये निकलिय कोंते हैं की इसके अंदर दो नंुक्लिय है रहें आपस में फ्यूज कर देते है और germination start करते हैं और इसको फिर कहते हैं आप एपी बसीडियुम अब इसके अंदर फर्दर जो है वो होती है और स्टेडियो मेटा बंता है और चार-चार जो सैल्स हैं वह स्टेडियो मेटा के जरीए बाहर जहां वह रिलीज हो जाते हैं और इस तरह बेसीडियो स्पोर्स बनके सैपट हो जाते हैं तो बेसीडियो स्टेज के अंदर बनते हैं बेसीडियो स्पोर्स तो यह आपको सेट्रक्चर नजर आ रहा होगा यह है बार्ले लीफ का सेट्रक्चर यह जो फ्लास शेप सेट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं पिक्नीडिया या फिर स्पर्मेटेंजिया स्पर्मेट एंजिया में क्या बन रहे हैं पिक्निडियो स्पोर्स और ये जो ब्रांचिस नजर आ रही हैं इनको बोलता है रिसेप्टिव हाइफी और इसकी हाइफी जो है पूरी बार्ले लीफ के मेजो फिल सेल्स तक फैली वी है